सो हेलो फ्रेंड्स, यार यहाँ हम जानेंगे Dynamic Routes के बारे में, ठीक है। Dynamic Routes क्या होते हैं और उसको हम React के अंदर किस तरीके से इंप्लीमेंट करते हैं, ठीक है। तो चलो समझते हैं सबसे पहले Dynamic Route का मतलब क्या है, ठीक है। अब मान लो यार मैं एक ब्लॉगिंग वेबसाइट बना रहा हूँ, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, बहुत सारे ब्लॉग्स होंगे, राइट। तो उसका पाथ भी होगा, ठीक है, मतलब बहुत सारे ब्लॉग होंगे तो सबका अलग अलग पाथ होगा, ठीक है। तो मान लो हमारे पाथ कैसे बनेंगे, हमारे पाथ बनेंगे इस तरीके से कि blog slash one, blog slash two, blog slash three, blog slash four, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होंगे, ये सारी की सारी इसकी आईडीज़ होंगी, ठीक है। तो मतलब अगर फर्स्ट ब्लॉग रेंडर करना हो तो मैंने ब्लॉग स्लैश फर्स्ट लिख दिया, अगर मेरे को सेकंड रेंडर करना हो तो मैंने ब्लॉग स्लैश सेकंड करके आईडी दे दी, ठीक है। इस तरीके से मान लो कि मेरे पास अगर हज़ार ब्लॉग है, ठीक है, तो ब्लॉग स्लैश यहाँ वन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मेरे अलग अलग ब्लॉग्स की अलग अलग राउट्स होंगे, ठीक है। और अलग अलग राउट्स को जब हिट करूँगा तो उसके बेसिस पे जो स्पेसिफिक ब्लॉग है वो मेरा यूआई में रेंडर होना चाहिए, ठीक है। तो उसी तरीके से एक सिंपल से दूसरा एग्जांपल है कि मान लो बहुत सारे मेरे पास यूज़र्स हैं, तो मेरे को अगर हर एक यूज़र का अलग अलग डेटा चाहिए, ठीक है, तो उसका अलग अलग राउट बनाना पड़ेगा। तो मान लो कि अगर मैंने यूज़र वन पे क्लिक किया तो उसके लिए अलग राउट खुल रहा है, ठीक है, मतलब यूज़र स्लैश वन, और अगर मैंने टू पे हिट किया तो यूज़र स्लैश टू, अगर मैं थ्री पे हिट किया तो यूज़र स्लैश थ्री, ठीक है। तो आप बोलोगे कि चलो ठीक है, हम सिंपल से एग्जाम्पल लेते हैं, हम ब्लॉग्स वाला एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। और मान लेते हैं कि हमारे पास पांच ब्लॉग है, ठीक है, और उसके लिए मेरे को राउट्स बनाने हैं, ठीक। तो अब मेरे को React एप्लीकेशन बनाना तो मैं कैसे करूँगा, अभी तक यार जो भी जानता हूँ उस हिसाब से तो मैं सिंपल करूँगा ना। मैं क्या करूँगा, इस तरीके से blog slash one, blog slash second के लिए सेकंड कंपोनेंट बना देंगे। तो मैंने फर्स्ट और सेकंड कहाँ बनाया यार, यहाँ देखो मैंने एक ब्लॉग नाम का फोल्डर बनाया, ठीक है, उसके अंदर ये फर्स्ट नाम का कंपोनेंट बनाया, तो मैंने यहाँ फर्स्ट पोस्ट लिख दिया, फिर मैंने सेकंड के लिए यहाँ सेकंड पोस्ट लिख दिया। उसी तरीके से मान लो कि मेरे को दस ब्लॉग बनाने हैं, राइट, तो मैंने यहाँ अपने दस ब्लॉग्स बना दिए, ठीक है, और ये सारा उसका कंटेंट हो गया, ठीक है, और उसके बेसिस पे ये रेंडर होगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने क्या किया, यहाँ बस मैंने यहाँ इस ऐप डॉट जे एस एक्स के अंदर इसको इंपोर्ट कर लिया, और ब्लॉग जो फर्स्ट वाला ब्लॉग है उसके लिए मैंने ब्लॉग स्लैश फर्स्ट करके राउट बनाया। अगर मैंने सेकंड के लिए मैंने ब्लॉग स्लैश सेकंड करके बनाया, उसी तरीके से अगर मेरे को थर्ड के लिए बनाना होगा तो मैं थर्ड ब्लॉग स्लैश थर्ड कर दूंगा, ठीक है, और तीसरा कंपोनेंट बना दूंगा। बट यार क्या ये फिजिबल तरीका है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ देखोगे मेरे पास अगर सौ राउट्स भी हो गए, ठीक है, अगर मेरे पास सौ ब्लॉग पोस्ट भी है तो सौ के लिए सौ मेरे राउट्स बनाने पड़ेंगे, राइट। तो क्या ये फिजिबल तरीका है, नहीं है, राइट। तो इसी चीज़ को अचीव करने के लिए हम यहाँ यूज़ करते हैं Dynamic Routes का, ठीक है। तो Dynamic Routes को हम अचीव करते हैं, और इसको अचीव करने के लिए मेरे को यूज़ करना पड़ता है इस, इस कॉलन साइन का, ठीक है। तो जब मैं इस कॉलन का यूज़ करता हूँ उसके बाद आईडी डिफाइन करता हूँ, ठीक है, तो ये जो मेरी आईडी है ये हो जाती है डायनामिक, ठीक। चलो यार यहाँ देखते हैं किस तरीके से, ठीक है। तो अभी के टाइम पे अगर मैं यहाँ आऊँ आपकी यूआई पे लेके आऊँ, ठीक है, तो अगर मेरे को रेंडर करना है, मान लो कि मैं यहाँ रेंडर करता हूँ ब्लॉग स्लैश फर्स्ट, तो यार ये देखो मेरा फर्स्ट पोस्ट आ गया, ठीक है। अगर मैंने यहाँ लिख दिया ब्लॉग स्लैश सेकंड, ठीक है, तो मेरा ये सेकंड पेज आ गया, ठीक है। बट जैसे ही मैं रेंडर करता हूँ ब्लॉग स्लैश थर्ड, राइट। तो अब यहाँ मेरा कोई पोस्ट नहीं है, पेज नॉट फाउंड, क्यों? क्योंकि यार अभी तक तो हमने थर्ड के लिए बनाया नहीं, ठीक है। तो इस हिसाब से क्या होगा, जब जब आप नया पोस्ट बनाओगे आपको हर बार उस नए पोस्ट के लिए नई आईडी बनानी पड़ेगी, ठीक है, नया राउट बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम इस चीज़ को नहीं चाहते, तो हम क्या करते हैं, हम React में इस चीज़ को डायनामिक करते हैं। अब डायनामिक हम कैसे करेंगे, तो अब मान लो कि मैं यहाँ इस फर्स्ट सेकंड का झंझट हटा कर मैं क्या करता हूँ, इस राउट को भी हटा देता हूँ, सिर्फ एक ही राउट रखता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं इस फर्स्ट को चेंज करके क्या करता हूँ, यहाँ कॉलन का यूज़ करता हूँ, उसके बाद दे देता हूँ आईडी, ठीक है। या फिर मैं सिर्फ आईडी ना लिख के लिखता हूँ ब्लॉग आईडी, ठीक है। मैंने इसको क्या नाम दे दिया, मैंने इसको नाम दे दिया ब्लॉग आईडी, ठीक। तो अब यार ये जो मेरा ब्लॉग आईडी है ना, ठीक है, ये जो मेरा ब्लॉग आईडी ये डायनामिक पार्ट हो गया, ठीक है। डायनामिक मतलब यार देखो, मतलब ये कि एक मिनट बस रुको, ठीक, मतलब यार ये हो गया कि ये जो मेरा आपको ब्लॉग आईडी दिख रहा है, ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, तो ये ब्लॉग आईडी मेरा डायनामिक है, मतलब इसकी जगह पे कुछ भी आ सकता है। फॉर एग्जांपल यार अगर मैं रेंडर करता हूँ ब्लॉग ब्लॉग स्लैश वन, ठीक है, तो ये जो वन है ये चला जाएगा इस ब्लॉग आईडी की जगह पर। अगर मैंने यहाँ ब्लॉग स्लैश टू किया, ठीक है, तो ये जो टू है इस ब्लॉग आईडी की जगह पर चला जाएगा, ठीक है। अगर मैंने यहाँ ब्लॉग स्लैश फर्स्ट भी लिखा, F I R S T, ठीक है, तो भी ये फर्स्ट मेरे इस ब्लॉग आईडी की जगह पे चला जाएगा, ठीक है। तो अब क्या कर सकता हूँ मैं, इस ब्लॉग आईडी की मदद से, अब ये ब्लॉग आईडी मेरे को कहाँ मिल जाएगी, इस कंपोनेंट के अंदर मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं इस कंपोनेंट को चेंज करके ब्लॉग कंपोनेंट कर दूंगा, राइट, बाद में अभी आपको दिखाऊंगा कैसे, ठीक है। तो अब ये जो मेरे को ब्लॉग आईडी है इसका एक्सेस मेरे को इस फर्स्ट वाले कंपोनेंट के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। अब क्योंकि मेरे को इसका आईडी का एक्सेस अंदर में मिल गया, राइट, तो अब मैं क्या करूँगा, इस आईडी की मदद से जो भी ब्लॉग का डेटा होगा वो फैच ले, लेके आ जाऊँगा, ठीक है। और उसके बाद सिंपल उसी सेम कंपोनेंट के अंदर डिफाइन कर दूंगा, ठीक। तो अब मेरे पास अगर हज़ार ब्लॉक्स भी हैं तो मेरे को कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उन सबको हम एक ही राउट से हैंडल कर लेते हैं और इसी को हम बोलते हैं Dynamic Route, ठीक। तो चलो अभी देखते हैं इसको कैसे करेंगे। तो यार अब इस चीज़ को करने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, अब मुझे इस फर्स्ट को हम हटा के क्या करते हैं, यहाँ हम ब्लॉग कंपोनेंट को रेंडर करते हैं, ठीक है। ब्लॉग नहीं ब्लॉग को, ठीक है, ब्लॉग को, राइट। और अगर आप यहाँ देखो कि मैंने ब्लॉग कंपोनेंट इंपोर्ट कर लिया और मैंने बस यहाँ एक सिंपल सा ब्लॉग कंपोनेंट बनाया जिसके अंदर मैंने ब्लॉग लिखा है, ठीक है। तो मान लो कि मैं इसको चेंज करके यहाँ एक एच टू टैग ले लेता हूँ, राइट, और इसके अंदर मैं लिखता हूँ this is my blog, this is my dynamic blog, right. इसको सेव करते हैं और अगर मैं अब यहाँ आपको लेके आऊँ, ठीक है, तो आप देखोगे मैंने ब्लॉग स्लैश थर्ड पे पहले यहाँ नॉट फाउंड आ रहा था, ठीक है, अब यहाँ this is my dynamic blog आ गया, ठीक। अगर मैं इसकी जगह वन भी डालूँ तो भी सेम आ रहा है, अगर मैं इसकी जगह थ्री भी डालूँ तो भी सेम आ रहा है, ठीक है। और अगर मैं इसकी जगह वन थाउजेंड भी डालूँ, ठीक है, तो भी मेरा यहाँ ये ब्लॉग तो रेंडर हो रहा है। बट अभी दिक्कत क्या है, अभी दिक्कत ये है कि यार देखो अलग अलग हम जो हमारा राउट है, राउट तो इतना सारा अलग अलग है, ठीक है, बट उन सब के लिए जो ब्लॉग का कंटेंट है वो सेम ही दिख रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी तक मैं इस आईडी को अपने कंपोनेंट में एक्सेस नहीं कर पाया, ठीक। तो चलो अब हमारा काम क्या है कि ये जो मेरे पास आईडी है ये मेरे को इस कंपोनेंट के अंदर, इस ब्लॉग वाले कंपोनेंट के अंदर रेंडर कैसे करूँ, कैसे इसको एक्सेस करूँगा, ठीक है। तो इसके लिए हम आते हैं अपने कोड पे, ठीक है, और इस चीज़ को करने के लिए हमारे पास एक सिंपल सा मेथड है, मतलब एक हुक है जो कि मेरे को React Router डोम प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो हम यहाँ इंपोर्ट करेंगे एक हुक को, ठीक है, कहाँ से, React Router डोम से।
ठीक। और वो हुक कौन सा है, वो हुक है हमारा यूज़ पैरम्स, ठीक है। यूज़ पैरम्स क्यों, क्योंकि यार ये जो हमने यहाँ बताई ना, ये वाला जो सेक्शन है इसको हम बोलते हैं, इसको हम पैरम्स बोलते हैं, ठीक है। तो इसीलिए हम यूज़ कर रहे हैं पैरम्स को, ठीक है। अब ये जो भी हमारा ये जो यूज़ पैरम्स है, जो भी मेरी वैल्यू रिटर्न करेगा उसको मैं एक पैरम्स नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर करा लूँगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ क्या किया, एक पैरम्स नाम का वेरिएबल बना लिया और उसके अंदर हमने स्टोर करा लिया यूज़ पैरम्स से रिटर्न होने वाली सारी वैल्यूज़ को, ठीक है। तो अब हमारा सबसे पहला काम क्या होगा, हम यहाँ कंसोल कराएंगे, ठीक है। क्या कंसोल कराएंगे, हम इस पैरम्स की वैल्यू को एक बार कंसोल करा के देखते हैं कि यार इसके अंदर आ क्या रहा है, ठीक है। अब हम यहाँ आते हैं अपने यूआई के अंदर और यहाँ मैं क्या करता हूँ, इसको इंस्पेक्ट कर लेता हूँ कंसोल के अंदर, ठीक है। और अगर मेरे कंसोल के अंदर जाऊँ तो आप यहाँ देखोगे कि ऑब्जेक्ट हमारे यहाँ कंसोल में आ रहा है, ठीक है। और मैं इस ऑब्जेक्ट को अगर ओपन करूँ तो आप देखो पैरम्स आ रहा है और पैरम्स के अंदर अगर आप देखोगे तो ब्लॉग आईडी आ रही है, ठीक है। अब ये ब्लॉग आईडी कौन सी है यार, ये ब्लॉग आईडी यही आईडी है जो हमने यहाँ अपने इस राउट में डिफाइन की थी, ठीक है। हमने यहाँ इस ऐप डॉट जे एस एस के अंदर अपना राउट डिफाइन किया था, देखो ब्लॉग आईडी, ठीक है। तो ये ब्लॉग आईडी की वैल्यू यहाँ क्या आ रही है, अब डायनामिकली वन थाउजेंड आ रही है, ठीक है। अभी आप देखना अगर मैं इसको चेंज करके फर्स्ट लिख दूँ, फर्स्ट लिख दूँ तो यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा मेरा फर्स्ट। देखो ब्लॉग आईडी की जगह पे क्या आ गया, फर्स्ट आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो ब्लॉग आईडी है, जो डायनामिक आईडी है, इसकी मेरे को वैल्यू तो मिल गई, ठीक है। अब इसकी वैल्यू के बेसिस पे मैं कोई भी एपीआई रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, उसके बेसिस पे डेटा ला सकता हूँ या डिस्प्ले करा सकता हूँ। अभी के लिए यार हम कोई एपीआई रिक्वेस्ट नहीं करें तो मैं क्या क्या करूँ, ये जो मेरे पास पैरम्स के अंदर आएगा डेटा, इसी को मैं सीधा यहाँ डिस्प्ले करा देता हूँ, ठीक है। तो मैं इस पैरम्स को डिस्ट्रक्चर कर लेता हूँ और डिस्ट्रक्चर करके मेरे को निकालना है कि यहाँ से मेरे को ब्लॉग आईडी निकालनी है, राइट। तो मैं यहाँ डिस्ट्रक्चर करके ब्लॉग आईडी निकाल लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद इसी ब्लॉग आईडी को मैं यहाँ एज एन कंपोनेंट के अंदर, एज एन एच टू एलिमेंट के अंदर एंटर कर देता हूँ, ठीक है। इस ब्लॉग आईडी को निकाल लेते हैं, राइट। तो हमने यहाँ यूज़ पैरम्स लिया, ठीक है। और ये जो हमने यूज़ पैरम्स की जो वैल्यू आई, इसको हमने क्या किया, इसको हमने डिस्ट्रक्चर करके हमने यहाँ से ब्लॉग आईडी निकाली, ठीक है। तो हम यहाँ यूज़ पैरम को डिस्ट्रक्चर करके सबसे पहले अपनी ब्लॉग आईडी निकाल लेते हैं, ठीक है। और ये जो ब्लॉग आईडी यही अब जाके यहाँ हम रेंडर कराएंगे। दिस इज़ डायनामिक को हम हटा के क्या चेंज कर देते हैं, इसको ब्लॉग आईडी से रिप्लेस कर देते हैं। और ये जो कंसोल है यार, इस कंसोल को फिलहाल के लिए हम comment कर देते हैं, ठीक है। सेव करते हैं और अपने इस यहाँ अगर आप हमने यूआई पे आएंगे तो आप देखोगे कि यार this is my first blog आ गया, ठीक है। अगर मैं इसकी जगह डाल दूँ, आईडी को चेंज करके टू कर दूँ, तो this is my second blog आ गया, ठीक है। अब मान लो इसी की जगह मैं यहाँ से फर्स्ट भी लिख देता हूँ तो आप देखो यार ये जो फर्स्ट है ये यहाँ आके रेंडर हो गया। अगर मैं इसकी जगह सेकंड लिख दूँ, ठीक है, तो ये जो सेकंड है ये आके यहाँ रेंडर हो गया, किसकी जगह पर, इस ब्लॉग आईडी की जगह पर, ठीक है। तो इस तरीके से मैं ब्लॉग आईडी को कैप्चर कर सकता हूँ, ठीक। और एक ही राउट का यूज़ करके मैं बहुत सारे राउट्स को एक ही बार में हैंडल कर सकता हूँ, ठीक है। और इसी को हम बोलते हैं Dynamic Routing. जिस तरह से मैंने ब्लॉग के लिए किया, ठीक है, यही सेम काम आप यूज़र्स के लिए कर सकते हो, एक यूज़र हो, दस यूज़र हो, या फिर बहुत सारे कमेंट्स हो, या फिर बहुत सारे मैसेजेस हो, ठीक है, या फिर इस तरीके से बहुत सारा कुछ भी हो जिसका जो डेटा टाइप हो वो सेम ही हो और आप हम उसके लिए सेम राउट बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो आई होप यार अभी आपको ये Dynamic Route समझ में आ गया होगा। और जो भी यार आपको नहीं समझ में आया तो प्लीज़ आप इसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। यार वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़।
लाइक करो और ये चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर देना, राइट, ठीक है। चलो यार फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.